दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको प्रेडिक्शन देने वाला हूं आज के मैच को लेके। अगर आज की मैच में आप टीम बनाना चाहते हो जो कि होगा DC vs SRH के बीच में, तो ये जो मैच होने वाला है ये आपका अरुण जेटली स्टेडियम में होगा। तो आपको वाइस कैप्टन और कैप्टन किस प्लेयर को सिलेक्ट करना चाहिए और क्यों सिलेक्ट करना चाहिए ये आपको बहुत जरूरी होता है जानना, क्योंकि अगर आपको करोड़ों का प्राइज जीतना है, आप ग्रांट लीग में टीम बनाना चाहते हो तो भाई वहां पे बहुत ज्यादा कॉम्पिटिशन होता है। बहुत ज्यादा कंपटीशन होने के कारण आपको जो टीम बनानी पड़ती है वो बहुत सोच समझ के बनानी होती है। और मेन जो पार्ट होता है टीम का वो होता है आपका वॉइस कैप्टन और कैप्टन। ये कौन से रोल में आपको किस प्लेयर को फिट करना है ये आपको पता चलेगा इस वीडियो को देख के। और ये जानने के लिए हमें ये जानना पड़ता है भाई जो आज का जो स्टेडियम होने वाला है अरुण जेटली वाला, इसमें जो हमारा लास्ट मैच हुआ था इसमें किस प्लेयर ने बेहतरीन परफॉर्मेंस दी थी और किस प्लेयर को हमें रखना चाहिए आज के इस स्टेडियम में, कौन सा प्लेयर अच्छी परफॉर्मेंस देता है। जैसे कि अगर लास्ट ईयर की बात करें तो लास्ट ईयर में इसी स्टेडियम में जो मैच हुआ था DC vs SRH का, उसमें जीती थी डीसी करीब नौ, करीब नौ रन से टीम अच्छा खासा स्कोर बना के जीत गई थी। और सबसे जो महत्वपूर्ण रोल था इस मैच में जीतने का वो था श्रेयस अय्यर का, जिन्होंने अच्छे खासे रन बना के इस टीम को जिताया था। लेकिन आपको ये भी बहुत जरूरी है जानना कि भाई जो भी प्लेयर की लिस्ट आपको दी जाएगी ये कंफर्म नहीं होती है। अगर जो आपको प्लेयर की लिस्ट दी जाएगी आप उस हिसाब से कोई भी टीम बनाते हो और पता चलेगा बाद में भाई, क्योंकि जो डिसाइड होता है कौन सा प्लेयर मैच में खेलेगा वो 10 मिनट पहले पता लगता है। तो मैं आपको बताऊंगा भाई कौन सा प्लेयर आपको सिलेक्ट करना चाहिए। बाकी जो फाइनल टीम आपको मिलती है वो हमारे प्रिडिक्शन ग्रुप में मिलती है। अगर आपको टीम बनाना आता है तो बस आपको ये जानना पड़ेगा कि भाई कौन सा वॉइस कैप्टन ठीक रहेगा और कौन सा कैप्टन ठीक रहेगा। अगर आपको बिल्कुल भी टीम बनाना नहीं आता है तो आपको टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है। अगर आपको बिल्कुल भी टीम बनाना नहीं आता तो आपको टीम बनी बनाई भी मिल जाती है, वो भी बिल्कुल फ्री। आपको एक रुपये नहीं देना पड़ता है। बस आपको करना क्या है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जो Telegram ग्रुप का मैं लिंक डालूंगा उसको आपको ज्वाइन करना है। उसको आप ज्वाइन करोगे तो 10 मिनट पहले, जैसे मैच स्टार्ट होगा तो 10 मिनट पहले ही आपको टीम बना के स्क्रीनशॉट डाल दिया जाता है, उसके हिसाब से आप टीम बना सकते हो। बाकी अगर आपको ये जानना है भाई वॉइस कैप्टन और कैप्टन किसको बनाना चाहिए, तो उसके लिए मैं आपको बताना चाहता हूं जो लास्ट मैच में जो इस पिच पे अच्छे प्ले किए थे उनकी लिस्ट आपको दिख रही होगी। और खासकर जो मेन रोल है वो श्रेयस अय्यर का आता है, ऋषभ पंत का आता है, जो कि आपको मेन रोल में देखने को मिल सकते हैं। अगर इनको आप बल्लेबाज सेलेक्ट करते हो तो आपकी टीम एक अच्छी हो सकती है। बाकी अगर आप श्रेयस अय्यर को वाइस कैप्टन और कैप्टन के रोल में डालते हो तो आपका अच्छा स्कोर बन सकता है, क्योंकि लास्ट मैच जो हुआ था उसमें इन्होंने बढ़िया बल्लेबाजी की थी, तो इस रोल में इसको आप डाल सकते हो। बाकी अगर इसमें बॉलर की बात करें, क्योंकि जो लास्ट मैच में जो बॉलिंग में परफेक्ट रहे थे, जिनके कारण से ये मैच जीता था डीसी ने, उसकी लिस्ट भी आपको दिख रही होगी, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हो। बाकी भाई प्लेयर प्लेयर का कंफर्म नहीं होता है कि भाई कौन सा प्लेयर टीम में खेलेगा, वो आपको पता लग जाता है जब भी आप मैच स्टार्ट होता है तो 10 मिनट पहले ही आपको पता चल जाता है। लेकिन अगर ऑलराउंडर की बात की जाए, जिन्होंने ऑलराउंडर में यानी बैटिंग में भी अच्छा किया था, यानी बैटमैन भी वो अच्छे रहे थे, उन्होंने अच्छे छक्के मारे चौके मारे, जिसकी वजह से जिसकी वजह से डीसी अपना मैच जीत सकी। अगर उनका नाम लिया जाए तो एक अमित मिश्रा के नाम से, जिनको आप ऑलराउंडर में डाल सकते हो, ये बॉलिंग में भी अच्छे हैं। अमित मिश्रा की बात की जाए लास्ट मैच में तो उन्होंने बॉलिंग भी अच्छी खासी की थी और ये बल्लेबाज भी अच्छे खासे रहे थे, तो अगर इनको आप ऑलराउंडर में डालते हो तो आपकी टीम अच्छी खासी बन जाती है। बाकी आपको ये जानना है कि भाई टीम कैसे बनाई जाती है, तो dream11 पे आप टीम बना सकते हो। मैं आपको टीम बनाने का तरीका भी बता सकता हूं। अब दोस्तों अगर आपको टीम बनाना सीखना है, आपको नहीं पता है कि भाई टीम कैसे बनाई जाती है, तो मैं आपको छोटी सी क्लिप में बता दूंगा कि भाई एग्जैक्टली आपको टीम कैसे क्रिएट करनी होती है। जैसे आपको साइड में डिस्प्ले दिख रही होगी dream11 की, कुछ इस तरह के आपको मैचेस दिखाए जाते हैं। वो ऑफिशियली आप क्रिकेट में टीम बनाना चाहते हो तो जैसे आप क्रिकेट वाले सेक्शन में क्लिक करते हो, जो कि आपको यहाँ देखने को मिल जाता है, तो ये सारे मैचेस निकल के आ जाते हैं। अब जो आप टीम बना रहे हो वो इंडिया टी ट्वेंटी लीग में टीम बना रहे हो, तो यहाँ पे जो आज का मैच है वो निकल के आ जाएगा DC vs SRH, जो कि आप यहाँ निकल के आ जाएगा Delhi capital वाला। इस पे आपको क्लिक करना होता है। इसके क्लिक करने के बाद में यहाँ पे आपको सारे कंटेस्ट दिख जाते हैं जो कि मैक्स प्राइस के हैं। आपकी एंट्री दिख जाती है कि भाई सैंतीस रुपए की आपकी इसमें एंट्री होने वाली है और जो विनिंग प्राइस आपका होने वाला है, यहाँ पे जो आपका प्राइस होने वाला है वो आपको दिखा दिया जाएगा। 1.26 लाख का आपका इसमें प्राइस होने वाला है। सिंपली टीम बनाने के लिए आपको क्या करना होता है, जो प्राइस वाला सेक्शन आ रहा है इस पर आपको क्लिक करना होता है। जैसे आप क्लिक करोगे तो सारे प्लेयर्स जो भी प्ले करेंगे, मैं आपको पहले ही बताया जाना चाहता हूँ, ये जितने भी प्लेयर्स आपके दिखाए जाते हैं कंफर्म नहीं होते हैं भाई। कंफर्म प्लेयर्स की लिस्ट 10 मिनट पहले आती है, जो कि इसमें भी आपको बता दी जाती है। तो अभी आपको टीम कैसे बनानी है बस मैं वो आपको बताने जा रहा हूँ। देखो यहाँ पे आपको एक विकेट कीपर दिखाया जाता है जिसको आप सिलेक्ट करना चाहते हो। विकेट कीपर में आपको लग रहा है कोई प्लेयर है कि जो बेस्ट परफॉर्मेंस दे सकता है, तो सिंपली उसको आपको सिलेक्ट कर देना है। उसके बाद में आपको बल्लेबाज सिलेक्ट करने होते हैं, तो बल्लेबाज में कौन फिट बैठता है जो आपको टीम के हिसाब से बताया जाता है, प्रेडिक्शन के हिसाब से जो आपको बताया जाएगा वो आपको सिलेक्ट करना है। वो अगर आपको एक बताया जाता है प्लेयर तो एक सिलेक्ट करना है, अगर आपको बल्लेबाज दो बताए जाते हैं तो आपको दो सिलेक्ट करना है, अगर तीन बताए जाते हैं तो तीन आपको सिलेक्ट करने हैं। सिलेक्ट करने के बाद में ऑलराउंडर पे आपको आ जाना होता है। यहाँ पे क्लिक करोगे तो सारे आपको रोल दिखा दिए जाते हैं। ऑलराउंडर में अगर टीम में आपको एक प्लेयर दिखाया जाता है तो एक आपको सिलेक्ट करना है, दो दिखाए जाते हैं तो दो आपको सिलेक्ट करने हैं। उसके बाद में आपके बॉलर आते हैं, तो जितने भी आपके बॉलर बताए जाएंगे आपकी प्रेडिक्शन के हिसाब से उतना आपको सिलेक्ट करना है। उसके बाद में आप नेक्स्ट प्रोसेस पे जाते हैं, आप 11 प्लेयर अपने सेलेक्ट कर लेते हो तो नेक्स्ट प्रोसेस पे आप जाते हो और यहाँ पे जो मेन रोल आता है वो आता है कैप्टन और वाइस कैप्टन का। सारा फंडा कैप्टन और वाइस कैप्टन का ही होता है, क्योंकि इनके आपके पॉइंट्स ज्यादा मिलते हैं।
अगर आपकी रैंक डाउन रहेगी, आपके वॉइस कैप्टन और कैप्टन ही अच्छा परफॉर्म नहीं करेगा तो भाई आप रैंक से ही आउट हो जाओगे। आपकी रैंक इतनी डाउन हो जाएगी जो भी आपने पैसा लगाया वो भी नहीं निकलेगा, ठीक है। तो हमें इतनी रैंक तो लेके आनी जिसमें आपका अच्छा खासा प्राइस निकल जाए और वो आपको प्रेडिक्शन ग्रुप में मिल जाएगा। तो सिंपली आपको क्या होता है, अगर आपको जैसे कि यहाँ पे आता है आर पंत के नाम से जो नाम आ रहा है, अगर इसको आपको कैप्टन में सेलेक्ट करना है तो सिंपली सी पे क्लिक करना होता है, कैप्टन में सेलेक्ट हो जाता है। अब इनकी जितनी भी परफॉर्मेंस रहेगी, या ये बल्लेबाज अच्छे रहे या वे बॉलर अच्छे रहे, तो उसके आपके दुगने कॉइन मिलने वाले हैं, ठीक है। तो दुगने डबल एक्स तक आपको कॉइन मिलते हैं और यही कारण होता है कि जब आपके वॉइस कैप्टन और कैप्टन ठीक होते हैं तो आपकी रैंक ज़्यादा आती है। अगर आपको कोई भी प्लेयर वॉइस कैप्टन की कैटेगरी में डालना है तो वॉइस कैप्टन आप डाल सकते हो। अगर कोई भी प्लेयर नॉर्मल 100 पॉइंट आपको देता है, अगर वो प्लेयर आपके वॉइस कैप्टन है तो उसके आपको 150 पॉइंट मिलेंगे। अगर जो प्लेयर आपके नॉर्मल फॉर्म में अगर वो 100 पॉइंट देता है तो अगर कैप्टन के रोल में होता है तो उसके आपके 200 पॉइंट मिलेंगे। जितने ज़्यादा पॉइंट मिलेंगे उतनी ज़्यादा आपके चांसेस रहते हैं रैंक आने के। ये सिलेक्ट करने के बाद में सिंपली आपको सेव पे क्लिक करना होता है। अगर आप प्रीव्यू भी करना चाहते हो तो अपनी टीम को प्रीव्यू कर सकते हो, जो कि कुछ इस तरह की आपको देखने मिल जाएगी जो भी आपने टीम बनाई है। आप किस मैच के किस प्लेयर को सिलेक्ट कर रहे हो ये मैटर नहीं होता है, आपको खुद की अपनी टीम बनानी होती है। तो टीम बनाना बहुत सिंपल है। सेव करने के बाद में उसके बाद में यहाँ पे नॉट नाउ करना होगा और आपकी जो टीम रहेगी वो बन जाएगी। ज्वाइन कंटेस्ट पे क्लिक करके आपकी जो अकाउंट से पेमेंट है वो कट जाएगी। मैंने आपको शॉर्ट में बता दिया है, बाकी भाई बहुत सारी चीजें होती हैं एप्लीकेशन के बारे में। अगर आपको dream11 के बारे में डिटेल में वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर सकते हो, मैं डिटेल वीडियो भी आपके लिए ला दूंगा। वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको कैसी लगी कमेंट करके जो बताना है, वीडियो को लाइक करके चैनल सब्सक्राइब जो कर देना है।